Hello guys, welcome back to my channel drama series. Explanation start करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन को दबाना तो बिल्कुल मत भूलिएगा।
अगले दिन नाग पंचमी का दिन आ जाता है तो सारे गांव वाले मिलकर नाग मंदिर में नाग पंचमी मनाने लगते हैं। तो सारुत भी वहां की सारी फोटोज को कवर करता है ताकि वो अपनी डॉक्यूमेंट्री में इसे भी यूज कर सके। कि तभी वहां पर यामिनी अपनी टीम के साथ वहां पर फिर डांस करती है और अपने भगवान को मनाने की कोशिश करती है। इधर सारुत जैसे ही यामिनी को देखता है तो वो उसे देखकर खुश हो जाता है और यामिनी के पीछे पीछे जाता है और यामिनी को कहता है, क्या हम दोनों एक दूसरे से कभी मिले हैं? तो यामिनी कहती है, लड़कियों को पटाने वाला ये आइडिया बहुत पुराना हो गया है, कुछ नया ढूंढो। तो सारुत कहता है, तुम मेरी बातों पर बिलीव नहीं करोगी, लेकिन मुझे लगता है कि मैं तुमसे पहले भी मिल चुका हूँ। तो यामिनी कहती है, मुझे नहीं लगता कि मैं तुमसे कभी भी मिली हूँ। आगे यामिनी और सारुत एक दूसरे की आंखों में इस तरह खो जाते हैं कि उन्हें देखकर लगता है कि उन दोनों को पहली नज़र में ही एक दूसरे से प्यार हो गया है। कि तभी वहाँ पर यामिनी की दोस्त आती है और यामिनी को लेकर वहाँ से चली जाती है। पर यामिनी जाते टाइम भी सिर्फ सारुत को ही देखती रहती है और सारुत यामिनी को। दूसरी तरफ नागरानी अनावंदी को उन दोनों की नजदीकियां बिल्कुल भी रास नहीं आती और वो गुस्से में आ जाती और कहती है, मीना मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, तुमने मुझसे मेरे प्यार को छीना था ना, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। आगे कुछ लुटेरे नागरानी अनावंदी के ठिकाने के बारे में बात कर रहे होते हैं तो कुछ लोग बताते हैं कि 500 साल पहले राजकुमार चाइवोंग ने उस खंडर में ढेर सारा सोना दान किया था और वो सोना अभी भी उसी खंडर में मौजूद है। क्यों ना हम सब मिलकर उस खंडर में जाए और वहाँ के सारे सोने को चोरी कर ले। तो कुछ लोग ये भी कहते हैं वो खंडर तो श्रापित है, अगर हम उस खंडर में गए तो जिंदा वापस लौट कर नहीं आ पाएंगे। तो चोई कहता है ये सब अफवाहें हैं, लोगों ने ये अफवाहें इसलिए फैलाई है ताकि कोई भी उस खंडर में ना जाए और वहाँ का सोना ना हासिल कर पाए, लेकिन हम लोग उस खंडर में जाएंगे और वहाँ का सोना चोरी करके अमीर बन जाएंगे। और वो सारे लोग उस खंडर की तरफ जाने लगते हैं कि तब यामिनी के पापा आ जाते हैं और उन्हें पता चल जाता है कि वो लोग उसी खंडर की तरफ जा रहे हैं। तो यामिनी के पापा उन लोगों को रोकने की कोशिश करते हैं और उन्हें चेतावनी भी देते हैं कि अगर वो लोग उस खंडर में गए तो वो लोग वापस नहीं लौट पाएंगे, इसलिए हमें उस खंडर से छेड़खानी नहीं करनी चाहिए। पर चोई यामिनी के पापा की एक भी नहीं सुनता और उसे बंदूक दिखाकर कहता है, अगर तुम मेरे रास्ते में आए तो मैं तुम्हारी जान ले लूंगा। कि तभी वहां पर सारुत भी आ जाता है और चॉय अपने बंदों के साथ वहां से चला जाता है। तो सारुत यामिनी के पापा से पूछता है, आखिरकार ये नागरानी अनावंदे की स्टोरी क्या है, जो सारे लोग उसके नाम को ही सुनकर पूरी तरह डर जाते हैं। यामिनी के पापा सारुत को मंदिर लेकर जाते हैं और वहाँ पर यामिनी के पापा सारुत को नागरानी अनावंदी की फुल स्टोरी बताते हैं कि आखिरकार उसकी स्टोरी क्या है। 500 साल पहले राजकुमार चायोंग एक युद्ध के दौरान पूरी तरह जख्मी हो गए थे और उनकी हालत बहुत ही खराब हो गई थी। वहीं पर उनकी मुलाकात नागरानी अनावंदी से हुई थी और नागरानी अनावंदी ने ही राजकुमार चायवोंग का इलाज किया था और उन्हें फिर से स्वस्थ कर दिया। और यहीं पर इन दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया था। पर राजकुमार चायवोंग को ये बात नहीं पता थी कि वो जिस लड़की से प्यार करता है वो लड़की उस जंगल की नागरानी है। और नागरानी अनावंदी ने भी राजकुमार चाय वोंग को अपनी सच्चाई नहीं बताई थी, क्योंकि उन्हें डर था कि अगर वो अपनी सच्चाई राजकुमार को बता देगी तो उनका प्यार उनसे हमेशा हमेशा के लिए छिन जाएगा। लेकिन किस्मत को उन दोनों का प्यार मंजूर नहीं था। दूसरी तरफ महल में महाराज ने पहले ही राजकुमार चाय वोंग की शादी राजकुमारी खरमीदा से तय कर दी थी और ये शादी एक राज्य विवाह था। और महाराज ने इस शादी के लिए हामी इसलिए भरी थी ताकि दो राज्य एक दूसरे से मिल जाए और उन दोनों की ताकत एक हो जाए और कोई भी राज्य उन्हें हरा ना पाए। आगे जब राजकुमारी खरमीदा को राजकुमार चाय वोंग और अनावंदी के प्यार के बारे में पता चला, उन्हें बहुत ही गुस्सा आया, पर उन्हें अनावंदी पर शक था कि वो इंसान नहीं बल्कि कुछ और है। और राजकुमारी खरमीदा का शक सही भी निकला। उन्होंने अनावंदी को नागिन रूप में बदलते हुए देख लिया था, जिसे देखकर राजकुमारी खरमीदा पूरी तरह शॉक्ड हो गई थी। तो राजकुमारी खरमीदा ने अपने पापा के साथ मिलकर नागरानी अनावंदी की सच्चाई पूरे समाज के सामने लाने की ठान ली थी और उन लोगों ने एक पंडित के साथ मिलकर नागरानी अनावंदी का भंडा फोड़ने का प्लान बना लिया। और राजकुमारी खरमिंदा ने चोरी छुपे नागरानी अनावंदी के गले में वो लॉकेट डाल दिया, जिस वजह से नागरानी अनावंदी अपने असली रूप में आ गई और राजकुमार चाईवोंग और सारे लोग उसे ऐसे रूप में देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो गए। तो महाराज ने सबको आदेश दिया कि वो नागरानी अनावंदी को जिंदा ही इस पेड़ से बांधकर जला दे और नागरानी अनावंदी के साथ हुआ भी ऐसा ही, उन्हें पेड़ में बांधकर जला दिया गया और राजकुमार चाईवोंग उन्हें जलते हुए देखते रहे। उन्होंने कुछ भी नहीं किया क्योंकि वो इस सदमे से बाहर ही नहीं आ पाए कि उन्होंने जिस लड़की से प्यार किया वो लड़की एक नागिन है। लेकिन उसके बाद नागरानी अनावंदी अपने गुस्से का प्रकोप पूरे गांव वालों पर दिखाने लगी और वो सबको हपक हपक कर डसने लगी और सबको मारने लगी। तो महाराज इस बात से पूरी तरह परेशान हो गए। तो उन्होंने पुजारी की हेल्प ली और नागरानी अनावंदी को एक मूर्ति में कैद कर दिया, जहां पर वो अभी तक कैद है। तो सारुत ये सब सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और यामिनी के पापा से पूछता है उसके बाद राजकुमार चाय वोंग का क्या हुआ, उन्होंने क्या किया? तो यामिनी के पापा कहते हैं उसके बाद राजकुमार चाय वोंग इस गिल्ट में अपने आप को माफ नहीं कर पाए कि उनकी वजह से कितने लोगों की जान गई, उनकी वजह से ही राज्य में इतना बड़ा हंगामा हुआ कि तभी वहाँ पर वही पुजारी जी आ जाते हैं जिनका पुनर्जन्म हुआ हुआ होता है। तो वो सारुत को देखकर कहते हैं हमें अपने कर्मों का फल आज न कल भुगतना ही पड़ता है और तुम्हें भी अपने कर्मों का फल जरूर मिलेगा। तो सारुत कहता है आपके कहने का क्या मतलब है बाबा? तो पुजारी जी कहते हैं समय आने पर तुम्हें सब पता चल जाएगा कि मेरे कहने का क्या मतलब है। तो सारुत कहता है बाबा मुझे आपसे कुछ पूछना है, मुझे बहुत ही अजीब अजीब तरह के सपने आते हैं जिसे मैं चाहकर भी नहीं रोक पा रहा, आखिरकार मैं इन सपनों से कैसे छुटकारा पाऊँ? तो पुजारी जी कहते हैं तुम इन सपनों से छुटकारा नहीं पा सकते जब तक वो नहीं चाहती, जब तक वो तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ती तब तक तुम इन सब से नहीं भाग सकते। तो सारुत कहता है बाबा आपके कहने का क्या मतलब है?
तो पुजारी जी आगे कुछ भी नहीं बताते और वहाँ से चले जाते हैं। तो सारुत बाबा से पूछने की कोशिश करता है, लेकिन यामिनी के पापा उसे रोक देते हैं और कहते हैं पुजारी जी को परेशान मत करो, उनका जब मन करेगा तभी वो तुम्हें बताएंगे। तो सारुत रुक जाता है। दूसरी तरफ वो सारे लुटेरे जंगल में बहुत बड़ा हंगामा कर रहे होते हैं, सारे जानवरों को मार मार कर बोरे में बंद कर रहे होते हैं। इधर नाग नागिन ये सब देखकर पूरी तरह परेशान हो रहे होते हैं कि जंगल में कितना बड़ा हंगामा हो रहा है। तो नागिन मोरा और नागिन चित भी ये सब देखकर परेशान होते हैं। तो नागिन मोरा कहती है अगर आज हमारी नाग रानी यहाँ पर होती तो वो ये सब रोक लेती। तो नागचित कहता है तुम टेंशन मत लो, बहुत जल्द हमारी नाग रानी रिहा होने वाली है, बस कुछ देर और इंतजार कर लो, उसके बाद हमारी नाग रानी इन लोगों को सबक सिखाएगी। दूसरी तरफ चॉय का बेटा सुसु कर रहा होता है कि तभी उसकी नज़र एक सोने पर पड़ती है। तो वो उसे देखने के लिए जैसे ही नीचे झुकता है तो वो एक खंडर में जाकर गिर जाता है और वो खंडर किसी और का नहीं बल्कि नागरानी अनाबंदी का होता है। तो चोई अपने बेटे के लिए परेशान होने लगता है। इधर चिट उस खंडर को देख रहा होता है तो उसे उस खंडर में ढेर सारा सोना मिलता है। तो चिट अपने पापा को चिल्लाकर कहता है कि इस खंडर में ढेर सारा सोना है। तो उसके पापा जैसे ही सोने का नाम सुनते हैं तो वो खुश हो जाते हैं और उस खंडर की तरफ जाने लगते हैं और उसके अंदर जाने का रास्ता ढूंढने लगते हैं। तो उसमें से एक बंदा चॉय को कहता है हमें इस खंडर के अंदर नहीं जाना चाहिए, ये खंडर श्रापित है। पूर्वजों का कहना है जो भी इस खंडर के अंदर गया है वो कभी भी वापस नहीं आया है, प्लीज हमें यहाँ से जाना चाहिए। तो चॉय कहता है तुम क्या ढकना नूसियों बातों पर भरोसा कर रहे हो, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, अंदर बहुत सोना है, अगर तुम्हें सोना चाहिए तो हमारे साथ चलो वरना यहीं से वापस लौट जाओ। तो वो बंदा चुपचाप उन लोगों के साथ चल पड़ता है। आगे वो लोग खंडर के अंदर जाते हैं तो खंडर के अंदर ढेर सारे नाग नागिन उन लोगों का रास्ता रोक लेते हैं। तो वो लोग उन लोगों से डरते नहीं, उल्टा उन लोगों को गोली मार के वहीं पर मार देते हैं। तो नागिन मोरा और नागिन चित ये सब देखकर पूरी तरह डर जाते हैं और उन्हें रोकने की कोशिश करते हैं और उनसे लड़ाई भी करते हैं। कुछ लुटेरे को तो वो लोग मार भी देते हैं, लेकिन उसमें से जो एक अघोरी होता है वो अपनी मंत्र विद्या से उन दोनों पर ऐसा जादू करता है कि उन दोनों की हालत पूरी तरह खराब हो जाती है और वो दोनों जख्मी भी हो जाते हैं और अपनी जान बचाने के लिए खंडर के अंदर चले जाते हैं। दूसरी तरफ नागरानी अनाबंदी बहुत ही गुस्से में होती है क्योंकि उनके रहते हुए उनके नागों के साथ बहुत बुरा हो रहा है और वो कुछ कर भी नहीं पा रही। दूसरी तरफ चांद पूरी तरह लाल हो जाता है और नागरानी अनाबंदी के मुक्त होने का समय भी आ जाता है। दूसरी तरफ सारे लुटेरों को ढेर सारा सोना मिल जाता है और वो लोग उन सोने को देखकर पूरी तरह लट्टू हो जाते हैं और उसे वो लोग लेने जा ही रहे होते हैं कि तभी वहां पर नागरानी अनाबंदी की एंट्री होती है और फाइनली नागरानी अनाबंदी पुजारी की सारी मंत्रों को तोड़कर मुक्त हो जाती है और उन सारे लुटेरे को हपक हपक कर मार डालती है। तो वो अघोरी नागरानी अनावंदी पर अपनी जादुई शक्ति का प्रयोग करता है पर उस पर उसका कोई भी असर नहीं होता और नागरानी अनावंदी उस अघोरी को भी मार देती है। लेकिन उसमें से चोई बच जाता है क्योंकि वो नागरानी अनावंदी के हत्ते नहीं चढ़ता और वहीं पर बेहोश हो जाता है। दूसरी तरफ सारुत को फाइनली पता चल जाता है कि वो जिस घर में रह रहा है वो घर यामिनी का है। तो यामिनी और सारुत एक दूसरे को देखकर बहुत खुश होते हैं। आगे सारुत यामिनी के पापा को कहता है कि वो उस खंडर में डॉक्यूमेंट्री शूट करना चाहता है। तो यामिनी के पापा सारुत के इस फैसले के खिलाफ होते हैं और कहते हैं अगर तुम ये सब करना चाहते हो तो तुम यहाँ नहीं रह सकते, मैं तुम लोगों को इतना बड़ा खतरा मोल लेने नहीं दे सकता, वो खंडर श्रापित है और मैं तुम लोगों को परमिशन नहीं दे सकता। अगर तुम लोगों को फिर भी ये सब करना है तो तुम लोग यहाँ से जा सकते हो। तो सारुत कहता है ये सब धकियानूसी बातें हैं, आज के ज़माने में कौन जादू टोना और नागरानी पर भरोसा करता है। पर यामिनी के पापा सारुत की एक भी नहीं सुनते। तो सारुत यामिनी और बंटी को भी कहता है कि वो यामिनी के पापा को मनाए, पर वो लोग भी कुछ भी नहीं कहते और वहाँ से चले जाते हैं। तो बेचारे सारुत के पास कोई ठिकाना नहीं बचता रहने का, तो वो पंडित जी के पास चला जाता है रहने के लिए, पर वो अपना डॉक्यूमेंट्री का सपना नहीं छोड़ता। इधर नागिन मोड़ा और नागिन चित नागरानी को देखकर बहुत खुश होते हैं। तो नागरानी कहती है मैं 500 साल के बाद आज़ाद हुई हूँ, मैं उन सारे लोगों से बदला लूँगी जिसने मुझे इस मूर्ति में 5 सालों तक कैद किया था। मैं उन सारे इंसानों से बदला लूँगी जिसने मेरा ऐसा अंजाम किया, लेकिन उससे पहले मैं उस मीना से बदला लूँगी जिसने मेरे प्यार को छीना है। 500 साल पहले मैंने उसे शराब दिया था, जैसे ही वो 25 साल की हो जाएगी मैं उसे नागिन बना दूंगी। तब मैं देखती हूँ कि राजकुमार चाइवोंग उससे कैसे प्यार करता है। राजकुमार चाइवोंग ने मुझे इसलिए छोड़ा था ना क्योंकि मैं एक नागिन थी। अब मैं देखती हूँ जब वो अपने प्यार को नागिन के रूप में बदलते हुए देखेगा तो क्या तब भी वो मीना से प्यार कर पाएगा। उस मीना की बच्ची ने अपनी मासूमियत और अपने नाच गाने से मेरे राजकुमार को अपने बस में किया था और अपने प्यार के जाल में फंसाया था ना। मैं उस कमीनी को नहीं छोड़ूंगी। जिस दुख से मैं 500 सालों से गुजर रही हूँ मैं उसे उसी दुख से गुजारूंगी।